आज का हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स, CBSE बोर्ड के द्वारा निकली एक नई भर्ती के बारे में। CBSE बोर्ड में जो है नॉन टीचिंग जैसे पोस्ट पे भर्ती निकाली गई है, परमानेंट सरकारी भर्ती है। क्योंकि आप सबको पता है CBSE जो है भारत सरकार के एजुकेशन डिपार्टमेंट द्वारा जो है रन किया जाता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो एक सरकारी नौकरी कहलाएगी। इसमें जो है ना ग्रुप ए की वैकेंसी है, इसके अलावा आपको देखेंगे तो ग्रुप बी टाइप की वैकेंसी है और ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी है। तो तीन प्रकार के अलग अलग वेरियस पोस्ट पे भर्ती निकाली गई है। इसमें अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा हुआ है तो फॉर्म भर सकते हैं, बारहवीं पास है तो फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा पीजी के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है और बी बीटेक के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है। तो इस तरह के अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन वाली भर्ती यहाँ पे निकाली गई है। तो आइए जानते हैं इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी। यहाँ देखिए, ये जो है इसका advertisement है और इसका आवेदन भी कल से स्टार्ट हो जाएगा। CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आएंगे तो डिटेल advertisement आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि ग्यारह मार्च के डेट में ही ये advertisement यहाँ पे जारी हुआ है। तो हमने जो advertisement को डाउनलोड किया हुआ है और हमने जो है चीज़ों को हाईलाइट कर रखा है ताकि मैं आपको आसानी से और जल्दी से समझा सकूँ इस भर्ती के बारे में। पहले आप यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है केंद्र माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के अधीन एक स्वायत्त संगठन, an autonomous organisation under the ministry of education government of India, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है और इसी के अंतर्गत भर्ती निकाली गई। आप सबको पता है CBSE एक बोर्ड है जो आपका सीटेट भी कंडक्ट कराता है। इसके अलावा आपका दसवीं का, बारहवीं का, बहुत सारे जो है इसके अलग-अलग जो है एजुकेशन फील्ड में बॉडी है और ये काम करता है। उसी तरह से भारत सरकार के देखरेख में ही काम करता है। अब यहाँ देखिए all India competitive examination basis पे जो है वैकेंसी निकाला गया है। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको फॉर्म भरने हैं। और यहाँ देखें ग्रुप ए में कितने प्रकार की वैकेंसी यहाँ पे आपको देखिए बताया गया है, जिसमें आपका लेवल टेन वाली जो सैलरी होती है ना फ्रेंड्स, पे लेवल देखिए लेवल टेन है, यानी सैलरी के मामले में ज़बरदस्त भर्ती ये होने वाली है। इसमें आपका पोस्ट कोड, ग्रुप और details of post, maximum age क्या रखा गया है और किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है। तो Assistant Secretary एडमिनिस्ट्रेशन में देखेंगे तो अठारह पद हैं और यहाँ पे आपको जो है कैटेगरी वाइज वैकेंसी को दिखाया गया है। इसके वजह से Assistant Secretary एकेडमिक्स में देखेंगे तो सोलह पद हैं। Assistant Secretary स्किल एजुकेशन में पाँच पद हैं और Assistant Secretary ट्रेनिंग में देखेंगे तो बाईस पद है। ये अलग अलग डिपार्टमेंट हो गया। स्किल एजुकेशन यानी एजुकेशन डिपार्टमेंट, इनका एकेडमिक डिपार्टमेंट अलग है, एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट अलग है, ट्रेनिंग डिपार्टमेंट अलग है। तो इस तरह से वैकेंसी है। Account Officer लेवल टेन की सैलरी, इसमें तीन पद हैं। तो ग्रुप ए की वैकेंसी यहाँ देखेंगे एक से लेकर पाँच तक है। इसके बाद से छः और सात देखेंगे तो ग्रुप बी टाइप की वैकेंसी है। ये जो है ना पद का औहदा माना जाता है एक तरह से। ग्रुप ए यानी सबसे बढ़िया जॉब, ग्रुप बी उससे थोड़ा सा कम सैलरी वाला, थोड़ा लो जॉब, ठीक है ना, मतलब जॉब तो वो भी है लेकिन थोड़ा सा नहीं होता है कि एक तरह से ऊंचा पद एक नीचा पद, तो ऐसे हो गया। तो ये सात वैकेंसी इसमें देखेंगे इस तरह से। और ये देखिए लेवल सिक्स की यहाँ पे सैलरी है। आप देखेंगे यहाँ पे ग्रुप बी में ही पे लेवल आप देखेंगे Junior Engineer की सत्रह वैकेंसी है, Junior Engineer की इसमें बत्तीस ईयर्स मैक्सिमम उम्र रखा गया है। अकाउंट के लेवल फोर वाली सैलरी है, ये ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी हो गई। अब इससे ये थोड़ा सा कम सैलरी वाला वैकेंसी हो गया, थोड़ा नीचा वाला पद हो गया ग्रुप बी से। अब देखिए यहाँ पे सात पद है Accountant के और Junior Accountant के बीस पद है। तो इस तरह से वैकेंसी आपकी जो है डिवाइड की गई है। आप यहाँ देख सकते हैं सैलरी के मामले में भी ज़बरदस्त भर्ती है। अब यहाँ पे विकलांग के लिए कितना सीट रिजर्व है ये बताया गया है। बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट की, तो 12 मार्च से लेकर 11 अप्रैल 2024 तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसमें हम देखेंगे तो यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में बताया गया है। आपका एडमिनिस्ट्रेशन में 18 पद है। अब यहाँ पे एकेडमिक्स में दो यहाँ वैकेंसी है Assistant Secretary की, तो इसमें सब्जेक्ट वाइज इन्होंने डिवाइड कर रखा हुआ है। देखिए हिंदी के लिए, इंग्लिश के लिए, बायोलॉजी के लिए, केमिस्ट्री के लिए, ऐसे करके इन्होंने जो है आगे हम बताएंगे इसका क्वालिफिकेशन। आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अब यहाँ एजुकेशन में देखेंगे तो इन्होंने यहाँ एजुकेशन में जो है इन्होंने किस किस को रखा हुआ है आप यहाँ देख सकते हैं। इसकी वजह से ट्रेनिंग में देखेंगे तो इस तरह से सब्जेक्ट वाइज इन्होंने जो है डिवाइड कर रखा हुआ है। और Account Officer में तीन पद यहाँ पे इस तरह से इन्होंने डिवाइड कर रखा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए रिजर्वेशन जो लागू होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो रिजर्वेशन रूल्स है वही लागू होने वाला है। यानी जो भी आपका जाति और जो भी आपका निवास वगैरह अगर लगता है, निवास तो लगता नहीं है, जाति ही लगेगा, तो वो सब जो है आपका सेंट्रल वाला होना चाहिए। ई डब्ल्यू एस भी आपका सेंट्रल लेवल होना चाहिए और एस सी एस टी का तो सेंट्रल वाला बनता नहीं है, तो वो जो नॉर्मल होता है वो बनवा के रखेंगे। इसके बाद से यहाँ पे देखेंगे इसका जो क्रूशियल डेट है यानी जो लास्ट डेट है ग्यारह मार्च 2024, इसी डेट पे आपको जो है काउंट करे जाएंगे सभी चीज़ों को। तो यह ग्यारह अप्रैल इसका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का। कल से आवेदन स्टार्ट हो रहा है, हम आपको एक प्रॉपर वीडियो लेकर आ जाएंगे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर के बता देंगे। बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो देखिए अगर आप Assistant Secretary के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं एडमिनिस्ट्रेशन वाला डिपार्टमेंट में ग्रुप ए टाइप की वैकेंसी है, इसमें आपको बैचलर डिग्री बोला गया किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ पे 35 ईयर्स मैक्सिमम उम्र बोला गया है। और ये बैचलर डिग्री ना आप किसी भी विषय से कर रखे हैं तो आप फॉर्म को भर सकते हैं, आप एलिजिबल रहेंगे। आर्ट, साइंस, कॉमर्स, एग्रीकल्चर कुछ भी हो आप भर सकते हैं। अब यहाँ एकेडमिक वाले में थोड़ा सा अंतर है। एकेडमिक वाला में देखेंगे तो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होना चाहिए, यानी पीजी बोला गया है। रिलेवेंट सब्जेक्ट या एरिया, मतलब जिस रिलेवेंट में आप फॉर्म भरना चाहते हैं, क्योंकि एकेडमिक में क्या है हिंदी इंग्लिश ऐसे करके सब्जेक्ट दिया था, तो उसमें आप जो है पोस्ट डिग्री किए हो और BED डिग्री आपके पास होना चाहिए और एनईटी या एसएलईटी आपके पास होना चाहिए, इसके इक्विवेलेंट या डॉक्टरेट डिग्री है तो भी फॉर्म भर सकते हैं।
डिजरेबल में बोला गया, डिजरेबल मतलब क्या होता है, वरीयता, यानी वरीयता उनको मिलेगा जो एम एड या एम फिल वगैरह किए हुए हैं। तो इसमें से अगर है तो सही बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। डिजरेबल में ये अगर है तो भी आप फॉर्म भरेंगे, नहीं है तो भी फॉर्म भरेंगे। इसके बाद से Assistant Secretary स्किल एजुकेशन में आप देखेंगे तो वैकेंसी है जो कि पीजी बोला गया है, डिग्री एनी डिसिप्लिन, किसी भी डिसिप्लिन से आप पीजी किए हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। स्किल एजुकेशन में डिजरेबल उनको मिलेगा जो ऑलरेडी बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग किए हैं या टेक्नोलॉजी वोकेशनल कोर्स वगैरह किए हैं या पीएचडी किए हैं, तो उनको ज़्यादा डिजरेबल यानी वरीयता मिलेगा। वैसा अगर नहीं है तो भी आप सिर्फ पीजी किए हैं किसी विषय से तो फॉर्म भरेंगे। Assistant Secretary ट्रेनिंग के लिए देखेंगे एसेंशियल पीजी बोला गया है, रिलेवेंट सब्जेक्ट या एरिया जहां से आप फॉर्म भरना चाहते हैं, मतलब जिस सब्जेक्ट से जिस एरिया से फॉर्म भरना चाहते हैं उस रिलेवेंट सब्जेक्ट में आप पीजी किए हो और BED हो और ये सब्जेक्ट आप पास होने चाहिए, मतलब ये एक कोर्स होता है या इस तरह की उपाधि होती है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। डिजरेबल में भी यहाँ पे रखा गया है, लेकिन ये है तो भी सही है, नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे आपको Account Officer की वैकेंसी है, इसमें तीन तरह के क्वालिफिकेशन है, सॉरी चार तरह के। अगर आपने जो है इकोनॉमिक्स से या कॉमर्स से या अकाउंट से या फाइनेंस या बिजनेस स्टडीज़ या कॉस्ट अकाउंटिंग से किसी एक विषय से अगर आपने बैचलर डिग्री कर रखा हुआ है तो फॉर्म को भरेंगे। या अगर आपने एस ए एस या जे ओ जे ए ओ से अगर आपने जो है कर रखा हुआ है बैचलर डिग्री तो फॉर्म भर सकते हैं। या आपने जो है पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा हुआ है इसमें से किसी भी स्ट्रीम से तो आप फॉर्म भर सकते हैं। या आपने एम बी ए कर रखा हुआ फाइनेंस से तो फॉर्म भर सकते हैं, या चार्टेड Accountant या आई सी डब्ल्यू कर रखा है तो फॉर्म भरेंगे। डिजरेबल में यहाँ पे रखा गया है लेकिन कोई दिक्कत नहीं, अगर ये नहीं है तो भी चल जाएगा। Junior Engineering की वैकेंसी है, ये ग्रुप बी टाइप की वैकेंसी है, बी ई बी टेक बोला गया है सिविल इंजीनियरिंग में, तो फॉर्म भर सकते हैं। इसके वजह से जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर की वैकेंसी है, इसमें भी आप देखेंगे तो मास्टर डिग्री बोला गया है, यानी एक तरह से पीजी बोला गया है, इन हिंदी विथ इंग्लिश, यानी हिंदी इंग्लिश दोनों होना चाहिए। और आपको जो है यहाँ पे देखिए डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए ट्रांसलेशन का, हिंदी टू इंग्लिश या इंग्लिश टू हिंदी, तो आप फॉर्म भरेंगे जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर के लिए। Accountant की वैकेंसी है जिसमें बोला गया बैचलर डिग्री, और यहाँ पे आप देखेंगे बैचलर डिग्री आपने इकोनॉमिक्स या commerce, accounts, finance, business studies, cost accounting किसी एक विषय से कर रखा हुआ है तो आप इस पद के लिए फॉर्म भर सकते हैं Accountant के लिए। एंड इसमें आपको टाइपिंग भी रखा गया है इंग्लिश में या हिंदी में। हिंदी अगर करेंगे तो तीस वर्ड पर मिनट या अंग्रेजी करेंगे कोई एक ही करना है तो पैंतीस वर्ड पर मिनट। इसकी वजह से Junior Accountant की वैकेंसी है, बारहवीं पास होने चाहिए अकाउंटेंसी से, बिजनेस स्टडी से, इकोनॉमिक्स से, कॉमर्स से या इंटरप्रेन्योरशिप या finance, business administration, taxation, cost accounting, किसी एक विषय आपका होना चाहिए तो आप जो है इस वैकेंसी के लिए फॉर्म भरेंगे। और इसमें भी आपको टाइपिंग रखा गया है। तो ये वैकेंसी है फ्रेंड्स CBSE बोर्ड के द्वारा जो है निकाली गई है। अब अपर एज में छूट मिलेगा, आपकी जो उम्र की गणना है वो ग्यारह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को गणना किया जाएगा। अपर एज एस सी को पाँच साल, ओबीसी को तीन साल और विकलांग जनरल को दस साल, इस तरह से आप देखेंगे। और सभी प्रकार की महिलाओं को दस साल का अपर एज में छूट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब ये जो भी उम्र की गणना है वो आपका ग्यारह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को काउंट करे जाएंगे। एग्जामिनेशन फी की बात करें तो अगर आप ग्रुप ए टाइप की वैकेंसी के लिए फॉर्म भरेंगे तो पंद्रह सौ रुपये Group B and C type की वैकेंसी के लिए फॉर्म भरेंगे तो आठ सौ रुपये। और ये जो भी फी लगेगा जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस को लगेगा। बाकी जो भी कैंडिडेट्स हैं, भले वो ग्रुप ए का भरे या ग्रुप बी का या ग्रुप सी का, उसको कोई भी अप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगा। जैसे कि एस सी, एस टी, विकलांग और एक्स सर्विसमैन, महिला या रेगुलर CBSE कोई एम्प्लॉय है फॉर्म भरना चाहता है तो उनको कोई भी यहाँ पे अप्लीकेशन फ़ी नहीं लगने वाला है इस तरह से, भले वो किसी भी ग्रुप का फॉर्म भरे, कोई भी पोस्ट के लिए फॉर्म भरे। अब ये आप फॉर्म जो पेमेंट जमा करेंगे, पेमेंट गेटवे आपको मिलेगा, ये सब जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन बोला गया कि आपका जो है किस प्रकार से सिलेक्शन होगा। तो इसमें आपका रिटन एग्जाम होने वाला है, एमसीक्यू यानी गोला करने वाला, ओएमआर बेस होने वाला है। अगर हम बात करें Assistant Secretary एडमिन वैकेंसी के लिए तो इसमें आपको टायर वन पहले होगा, फिर टायर टू और फिर आपका जो है यहाँ पे इंटरव्यू होगा। अब यहाँ देखेंगे तो इसमें Syllabus दे रखा हुआ है इन्होंने, डेढ़ सौ क्वेश्चन, तीन सौ मार्क्स के ढाई घंटा समय मिलेगा। ये आपके जो है किस किस जो है कंपोनेंट से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद से यहाँ पे आपका जो है रिटन एग्जामिनेशन होगा। इसके बाद से यहाँ पे बोला गया रिटन एग्जामिनेशन में आपका क्या रहेगा, यहाँ पे देखिए आपको बताया गया है, जो कि तीन सौ बीस मार्क्स के तीन घंटे का समय आपको रहेगा। और सब में निगेटिव मार्किंग है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि सब में निगेटिव मार्किंग है। फिर आपका इंटरव्यू होगा। इसके बाद Assistant Secretary एकेडमिक के लिए फॉर्म भरेंगे तो इसमें आप देखिए बताया गया है कि आपका टायर वन, टायर टू और इसके बाद से इंटरव्यू आपका होने वाला है। इसके बाद से Account Officer के लिए फॉर्म भरेंगे तो इसमें भी टायर वन, टायर टू में रिटन एग्जामिनेशन, उसके बाद से इंटरव्यू। तो ऐसे आप Syllabus को देखेंगे। Junior Engineer के लिए फॉर्म भरेंगे तो इसमें भी आप देखेंगे तो पार्ट वाइज पार्ट यहाँ पे इन्होंने दे रखा हुआ है कि किस किस पार्ट से हम जो है कितना क्वेश्चन रहेगा और इसमें ढाई घंटा समय आपको मिलने वाला है। नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे देखिए डेढ़ सौ रहेगा, तीन सौ मार्क्स के। हर एक क्वेश्चन सही करने पे आपको दो मार्क्स मिल रहे हैं। निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे हम आगे डिस्कस करेंगे। जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर के लिए जो इसका Syllabus है आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिया गया। इसके वजह से Accountant के लिए जो वैकेंसी है ये भी आपका सब सारा का सारा ओ एम आर बेस ही होने वाला है, एम सी क्यू ही रहेगा सारा, लेकिन सबका अलग अलग Syllabus इन्होंने दे रखा हुआ है। इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन, तीन सौ मार्क्स के। इसकी वजह से Junior Accountant के देखेंगे तो इसमें भी आपका इस तरह से एक सौ बीस क्वेश्चन, दो घंटा, दो सौ चालीस मार्क्स के। अब यहाँ पे देखिए final selection of the candidates, तो यहाँ पे इन्होंने जो है दे रखा है कि शॉर्ट लिस्ट जो है कितना परसेंट पे आपका हो गया। तो यहाँ पे ये मिनिमम कट ऑफ मार्क्स है, मैक्सिमम से मैक्सिमम आप गेन करेंगे तभी जो है आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो पाएगा। उसकी वजह से लास्ट में स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट किन के लिए होगा तो सिर्फ Accountant और Junior Accountant के लिए, जिसमें टाइपिंग बोला गया है, तो टाइपिंग वालों को टाइपिंग यहाँ पे देना होगा। इसके बाद से यहाँ पे expected level of knowledge for conducting examination, जो आपका Syllabus का जो लेवल होगा वो क्या रहने वाला है। तो अलग अलग पद वाइज देखेंगे तो Assistant Secretary के लिए ग्रेजुएशन लेवल का हार्डनेस रहेगा, ये जो वैकेंसी ये भी ग्रेजुएशन एंड सीनियर सेकेंडरी के लिए इसका जो है आपका हार्डनेस रहेगा, ऐसे दिया गया है। एग्जाम सिटी की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया आपको एग्जाम सिटी देखने को मिलेगा। बिहार में भी आपको एग्जाम सिटी पटना मिलेगा, दिल्ली है, कर्नाटका है, केरला में भी है, भोपाल आपको मिल जाएगा, पुणे मिल जाएगा, भुवनेश्वर, अजमेर, चेन्नई, ऐसा आपको एग्जाम सिटी देहरादून भी बनाया गया इधर इधर जो है विजयवाड़ा है, गुवाहाटी भी आपको असम की तरफ बनाया गया है। तो ऐसे आपको हर जगह एग्जाम सेंटर देखने को मिलेगा, मेजर जो सिटी है पूरे इंडिया में। यहाँ देखेंगे तो दो मार्क्स आपको एक सही के लिए मिलेगा और 0.5 मार्क्स आपको जो डिडक्ट कर लीजिएगा अगर आप इनकरेक्ट आंसर करते हैं तो। तो सभी के लिए निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे लागू होने वाला है, तो आप इसे जरूर चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए बोला गया choice of medium of question paper, तो आपका जो क्वेश्चन पेपर वाला है बोथ लैंग्वेज में होने वाला है, हिंदी एंड इंग्लिश बाइलिंगुअल यहाँ पे रहने वाला है। जो इंग्लिश होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज में रहेगा। तो ये सारी वैकेंसी के बारे में हमने फ्रेंड्स डिस्कस किया, इस भर्ती के संपूर्ण जानकारी हमने आपको बताया और ये बस नीचे में आपको फॉर्मेट वगैरह दिया हुआ है। तो आशा करता हूँ आपको इस भर्ती के बारे में सारी जानकारी समझ में आई होगी। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिए। और हाँ, अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए और व्हाट्सअप ग्रुप से भी आप जुड़ जाइए। हम क्या करते हैं ना, जो भी अपडेट आती है सबसे पहले हम टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप में शेयर कर देते हैं पोस्ट के माध्यम से या notification के माध्यम से, क्योंकि ये वैकेंसी ऑलरेडी शॉर्ट notification के माध्यम से तीन दिन पहले ही आ चुकी है, समझ रहे हैं ना। तो आप लोग टेलीग्राम व्हाट्सएप से जुड़े रहिए ताकि आपको जो भी अपडेट आए इस टेलीग्राम व्हाट्सएप के थ्रू मिलते रहे हमेशा। कभी-कभी क्या होता है हम लोग वीडियो नहीं बना पाते हैं ज़्यादा बिजी होने की वजह से, तो हम लोग जो है टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर देते हैं ताकि आप लोग को पता चल सके। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी समझ में आएगी। सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इस notification का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।